नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News और मैं हूं आपके साथ दिव्यांशी गौड़। पेश है इस वक्त राजस्थान की खास खबरें। नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है और पेश है इस वक्त राजस्थान और श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की बड़ी खबरें। अलवर में आज भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो को बड़ी सफलता मिली है। अलवर में एसीबी ने पुलिस उप अधीक्षक ग्रामीण सपाक खान को तीन लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। डीएसपी सपाक खान ने एक मामले में परिवादी से रिश्वत मांगी थी। परिवादी ने इस बारे में शिकायत की। एसीबी के अधिकारियों ने सत्यापन कराया तो शिकायत सही पाई गई और इसके बाद एसीबी ने डीएसपी को पकड़ने के लिए जाल बिछाया। आज जैसे ही डीएसपी ने रिश्वत की रकम ली, एसीबी के एएसपी संदीप जैन और डीएसपी चित्रगुप्त महावर ने उसे गिरफ्तार कर लिया। कोरोना वायरस हवा के जरिए भी फैल सकता है, यह चर्चा लंबे समय से जारी थी, लेकिन हाल ही में आई स्टडी में इसके सबूत मिले हैं। स्टडी में अस्पतालों में तैयार किए गए कोविड 19 वार्ड्स में मौजूद हवा में कोरोना वायरस के सैंपल मिले हैं और वहीं दावा किया जा रहा है कि खुले में तैरने वाले ये कण दो घंटे से ज्यादा समय तक हवा में बने रह सकते हैं। हालांकि असिम्प्टोमेटिक यानी बगैर लक्षणों वाले मरीजों के मामले में खतरा कुछ कम है। पक्षियों में बर्ड फ्लू रोग का प्रकोप, संक्रमण व नियंत्रण को लेकर उदयपुर में पशुपालन विभाग भी अलर्ट मोड पर आया है। विभाग ने उदयपुर जिले के 15 नोडल नियंत्रण कक्ष व 21 टीमें बनाई हैं। विभाग के संयुक्त निदेशक डॉक्टर भूपेंद्र भारद्वाज ने बताया कि अभी तक उदयपुर जिले में पक्षियों के मरने की सूचना नहीं है, लेकिन विभाग पूरी तरह से मुस्तैद है। संभावित प्रकोप की स्थिति से निपटने की सभी तैयारियां की गई है। वन विभाग के अधिकारियों के साथ समन्वय स्थापित कर जिला स्तरीय तकनीकी व रोग नियंत्रण कमेटी गठित की गई है और इसके तहत जिले में तहसील स्तर पर पंद्रह नोडल नियंत्रण कक्ष बनाए गए हैं। प्रदेश कांग्रेस की नई कार्यकारिणी का लंबा समय से इंतजार हो रहा है। इंतजार अब खत्म होने वाला है। प्रदेश कांग्रेस की नई कार्यकारिणी आज देर रात या फिर कल जारी हो सकती है। वहीं राजनीतिक नियुक्तियों और मंत्रिमंडल विस्तार के लिए अभी दो माह का इंतजार और करना पड़ सकता है। कार्यकारिणी की घोषणा होने को लेकर आला नेताओं ने इसके संकेत भी दिए हैं। प्रदेश कांग्रेस की कार्यकारिणी को लेकर बीते एक माह से जयपुर और दिल्ली में कवायद चल रही थी। इस दौरान संभावित नामों की सूची में कई बार काट-छांट भी की गई थी। भाजपा ने राज्य की कांग्रेस सरकार पर निशाना साधा है। भाजपा के मुख्य प्रवक्ता व विधायक रामलाल शर्मा ने कहा कि कांग्रेस पार्टी के नेता किसानों के दर्द को लेकर संवेदनशीलता का परिचय दे रहे हैं, जबकि राजस्थान के किसानों की अनदेखी पर किसी का भी ध्यान नहीं जा रहा। उन्होंने सरकार से सवाल पूछते हुए कहा कि राज्य सरकार ने जिन ढाई लाख किसानों को डिफॉल्टर घोषित किया है, वे अब कोऑपरेटिव संस्थाओं से दोबारा लोन नहीं ले पा रहे। क्या सरकार ऐसे ढाई लाख किसानों को ऋण उपलब्ध करवाकर राहत दिलवाएगी?
प्रदेश के 20 जिलों के 90 निकायों में चुनाव कार्यक्रम घोषित होने के बाद सत्तारूढ़ कांग्रेस में चुनावी तैयारियां तेज हो गई है। प्रदेश कांग्रेस नेतृत्व में संबंधित जिलों के कांग्रेस नेताओं और कार्यकर्ताओं को चुनाव में पूरी मुस्तैदी के साथ जुटने के निर्देश दे दिए गए हैं। चुनाव कार्यक्रम घोषित होने के साथ ही टिकट पाने के लिए चुनाव लड़ने के इच्छुक कार्यकर्ताओं ने भी भागदौड़ शुरू कर दी है। 20 जिलों के 90 निकायों में एक नगर निगम, 9 नगर परिषद और 80 नगर पालिकाएं, जिनके लिए 11 जनवरी से नामांकन दाखिले की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। धौलपुर जिले के ओदी ग्राम पंचायत के गांव भोजपुरा में किसान को अपने खेत में खुदाई के दौरान भूगर्भ से प्राप्त हुई प्राचीन प्रतिमा को जैन समाज को सुपुर्द किया गया। जिला कलेक्टर राकेश कुमार जायसवाल ने बताया कि खुदाई में प्राप्त प्रतिमा का निरीक्षण संग्रहालय अध्यक्ष राजकीय संग्रहालय से परीक्षण के बाद यह तथ्य सामने आया कि भूरे बलुआ पत्थर की यह जैन प्रतिमा लगभग आठवीं नौवीं शताब्दी की है। उन्होंने बताया कि इस प्रतिमा को 1008 श्री आदिनाथ दिगंबर जायसवाल जैन पंचायती मंदिर संस्थान द्वारा पूजन अर्चन तथा उचित देखभाल करने के लिए संस्था को सुपुर्द करने का अनुरोध किया। अगर आप अपना व्हाट्सएप चालू रखना चाहते हैं तो अब आपको इसके नए नियम कानून मानने होंगे। दरअसल इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप अपनी पॉलिसी में बदलाव करने वाला है। इस बात की जानकारी व्हाट्सएप ने यूजर्स को मंगलवार देर रात को देनी शुरू की है। व्हाट्सएप अपने यूजर्स को इन ऐप नोटिफिकेशन भेजकर अपनी पॉलिसी में होने वाले बदलावों के बारे में बता रहा है। व्हाट्सएप यूजर्स को अगर इस प्लेटफॉर्म का यूज करते रहना है तो उन्हें 8 फरवरी 2021 तक कंपनी की अपडेट्स, टर्म्स और पॉलिसी को मानना होगा। जो लोग व्हाट्सएप के नए अपडेट को स्वीकार नहीं करेंगे उनका अकाउंट कंपनी डिलीट कर देगी। और अब खबरें श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की। संयुक्त किसान मजदूर व्यापारी मोर्चा ने आज कृषि कानूनों के विरोध में राष्ट्रपति के नाम एक ज्ञापन जिला प्रशासन को सौंपा। मोर्चा के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने केंद्र सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। मोर्चा ने ज्ञापन में बताया कि फसलों के समर्थन मूल्य की कानूनी गारंटी देने की मांग को लेकर किसान पिछले छह माह से संघर्ष कर रहे हैं। दिल्ली की सीमाओं पर किसान आंदोलन कर रहा है। आंदोलन के इकतालीस दिनों में से 50 से अधिक किसानों की मौत हो चुकी है और ज्ञापन में राष्ट्रपति से कृषि कानूनों को निरस्त करवाने की मांग की है। संभागीय आयुक्त और जिले के रोल ऑब्जर्वर बीएल मेहरा आज श्रीगंगानगर जिले के दौरे पर हैं। श्री मेहरा मतदान केंद्रों का निरीक्षण कर रहे हैं। वह हनुमानगढ़ जिले का दौरा करने के बाद श्रीगंगानगर आए थे। श्री मेहरा ने कलेक्ट्रेट में उपखंड अधिकारी कार्यालय में पहुंचकर मतदाता सूची पुनरीक्षण कार्यक्रम के तहत फॉर्म चेक किए। इस अवसर पर एसडीएम उम्मेद सिंह रत्नू व तहसीलदार संजय अग्रवाल भी उपस्थित थे।
श्रीगंगानगर के यदि लोगों ने पानी जाया बहाने का अपना रवैया नहीं बदला तो शहर में 24 घंटे जलापूर्ति का फायदा कम और नुकसान अधिक होगा। ऐसे में शहरवासियों को एक एक बूंद की कीमत चुकाने के लिए तैयार रहना चाहिए। इसके शुरुआती परिणाम उन इलाकों में दिखाई भी देने लगे हैं जहां हाल ही में यूआरडीपी ने पेयजल की नई पाइपलाइन डालकर घरों के कनेक्शन इससे जुड़े हैं। भारी भरकम बिल आने के बाद पेयजल उपभोक्ता अब हवा से मीटर चलने की शिकायतें करने लगे हैं, लेकिन विभाग के अधिकारियों का तर्क है कि बिल लोगों की लापरवाही के कारण अधिक आ रहे हैं। राजस्थान के पुलिस थानों में लगे अवैध एसी, टीवी, फ्रिज पर सरकार सख्त हुई है। गृह विभाग ने इस बारे में कठोर आदेश जारी कर ऐसे सभी प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का ब्यौरा जुटाने का कहा है और साथ ही थानों में यह भी सूचना मांगी है कि इनके बिलों का भुगतान कौन कर रहा है। थानों में सीसीटीवी लगवाने का भी सरकार ने आदेश जारी किया है और इससे न केवल सुरक्षा व्यवस्था बढ़ेगी बल्कि थानों में अवैध गतिविधि होने की स्थिति में कान भी पकड़े जा सकेंगे। सूत्रों के अनुसार गृह विभाग भी देख रहे मुख्यमंत्री ने कुछ समय पहले उच्चाधिकारियों को कई निर्देश दिए थे। इनमें एक थानों में धड़ल्ले से चल रहे अवैध एसी और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के लिए भी था। हनुमानगढ़ जिले के पल्लू कस्बे में स्थित बालाजी मंदिर का ताला तोड़कर चांदी के छत्र व दान पात्र की नकदी चोरी हो गई। पुलिस ने पुजारी की रिपोर्ट पर अज्ञात चोरों पर मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस के अनुसार पुजारी रामरतन ने रिपोर्ट दी थी कि 26 दिसंबर को सुबह पाँच बजे मंदिर में आया तो ताले टूटे हुए थे। प्रतिमा से चांदी के छत्र और दानपात्र गायब था। दानपात्र में करीब एक माह की दान राशि थी। पुलिस चोरों का सुराग लगाने का प्रयास कर रही है। भ्रष्टाचार के मामले में फंसी श्रीगंगानगर नगर परिषद आयुक्त प्रियंका बुढ़ानिया को राज्य सरकार ने एपीओ कर दिया। इसके बाद जिला कलेक्टर महावीर प्रसाद वर्मा ने एक आदेश जारी करके उपखंड अधिकारी उम्मेद सिंह रत्नू को नगर परिषद आयुक्त का अतिरिक्त चार्ज सौंपा है। जिला कलेक्टर महावीर प्रसाद वर्मा ने निर्देशक एवं विशिष्ट सचिव स्वायत्त शासन विभाग जयपुर द्वारा जारी आदेश में प्रियंका बुढ़ानिया को निलंबित करके मुख्यालय डीएलबी जयपुर कर दिया है। इसके बाद आयुक्त का चार्ज एडीएम को सौंप दिया गया। राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने प्रदेश में मकर संक्रांति पर चाइनीज मांझे के उपयोग व बिक्री पर पाबंदी लगा दी। इस संबंध में आयोग के सदस्य सचिव महेंद्र प्रताप सिंह ने जिला कलेक्टरों को पत्र जारी किया है। सदस्य सचिव द्वारा जारी पत्र के मुताबिक आयोग की अध्यक्ष संगीता बेनीवाल ने चाइनीज मांझे से बालकों के साथ होने वाली दुर्घटनाओं को गंभीरता से लेते हुए राज्य में चाइनीज मांझे की बिक्री व उपयोग पर रोक की आवश्यकता जताई है। श्रीगंगानगर कृषि बिलों के विरोध में चल रहे किसान आंदोलन के समर्थन में बुधवार को छात्र शक्ति ने प्रदर्शन किया। छात्र उधम सिंह चौक पर किसानों के समर्थन में बैनर पोस्टर प्रदर्शन में शामिल हुए। अजय, सोमवीर, संदीप, धीरज, प्रमोद, निखिल व कन्हैया आदि छात्रों ने कहा कि किसान अन्नदाता है, सरकार उन्हें कमजोर नहीं समझे।
आवश्यकता हुई तो हिंदुस्तान का हर युवा किसानों के साथ सड़क पर खड़ा दिखाई देगा। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
इसी प्रकार की नई खबरों से जुड़े रहने के लिए अगर आपने हमारा चैनल SBT News subscribe नहीं किया है तो जल्दी से जल्द इसे सब्सक्राइब करें और जुड़े रहिए इसी प्रकार की तमाम बड़ी खबरों से। नए नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद।